हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका यूट्यूब चैनल Technical Host में। फ्रेंड्स, इस video में आज हम बात करने वाले हैं Xiaomi के एक नए स्मार्टफोन के बारे में, जिसका नाम है Xiaomi 13 Pro। इस video में दी गई इन्फॉर्मेशन कॉन्सेप्ट बेस है। पूरी इन्फॉर्मेशन के लिए video को एंड तक जरूर देखिए। चलिए फ्रेंड्स, आगे बढ़ते हैं और अब बात करते हैं इस फ़ोन के डिस्प्ले की। तो Xiaomi के इस फ़ोन में 6.7 इंच की 2K super AMOLED display देखने को मिल जाएगी, जो कि 144 हर्ट्ज हाई रिफ्रेश रेट के साथ आएगी। साथ ही 1 billion colour, HDR10 plus and Dolby Vision का सपोर्ट भी देखने को मिलेगा, जिससे कि मल्टीमीडिया कंटेंट की क्वालिटी नेक्स्ट लेवल की होने वाली है। इस फोन में कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास की कोटिंग की गई है, जिससे कि स्मार्टफोन फिजिकल डैमेज से सिक्योर रहे। कैमरे की अगर बात करें तो इस फोन के रियर साइड पे ट्रिपल कैमरा सेटअप देखने को मिलेगा, जहां प्राइमरी कैमरा लेंस 108 मेगापिक्सल का होगा और साथ ही 50 एंड 50 मेगापिक्सल के अदर दो कैमरा लेंसेज देखने को मिल जाएंगे। प्राइमरी कैमरा लेंस के हेल्प से 8K quality की अल्ट्रा HD videos को शूट कर पाएंगे। इस फोन के रियर साइड में ultra night mode, portrait night mode, portrait HDR and face recognition जैसे अदर कई सारे अपडेटेड फीचर्स देखने को मिल सकते हैं। फ्रंट साइड की अगर बात करें तो इस फोन के फ्रंट साइड में 32 मेगापिक्सल का इन डिस्प्ले सेल्फी कैमरा देखने को मिलेगा, जिसके हेल्प से काफ़ी बेटर क्वालिटी की सेल्फी को कैप्चर कर पाएंगे। और साथ ही night mode selfie, AI face beauty, AI portrait mode and movie frame जैसे फीचर यूज़ कर पाएंगे। फ्रंट कैमरे की हेल्प से स्लो मोशन सेल्फी वीडियोस को शूट कर पाएंगे। साथ ही इसका use video calling and face lock में भी कर पाएंगे। परफॉर्मेंस की अगर बात करें तो इस फोन में यूज़ किया गया है लेटेस्ट क्वालकॉम स्नैपड्रैगन 895 की चिपसेट, जो कि हाई ग्राफिक्स 5G technology को सपोर्ट करती है। साथ ही ये स्मार्टफोन एंड्रॉयड 12 बेस्ड होगा। इस फोन का यूजर इंटरफेस भी नेक्स्ट लेवल का होने वाला है, क्योंकि इस फोन में यूज़ किया गया है Mi UI 13 का। फ्रेंड्स, इस फोन की गेमिंग एक्सपीरियंस भी काफ़ी बेटर होने वाली है, क्योंकि इस फोन में यूज़ किया गया है लिक्विड कूलिंग टेक्नोलॉजी का, जो कि स्मार्टफोन की हीटिंग इशू को कंट्रोल रखती है और गेमिंग परफॉर्मेंस की स्मूथनेस को इंक्रीज कर देती है। Xiaomi का ये स्मार्टफोन 8 एंड 12 GB RAM options में 256 GB internal storage के साथ आएगा, जहां UFS 3.1 का सपोर्ट भी देखने को मिलेगा। फ्रेंड्स, आगे बढ़ते हैं और अब बात करते हैं पावर बैकअप की। तो इस फोन में इंस्टॉल की गई है 5000 mAh की नॉन रिमूवेबल पावरफुल बैटरी, जो कि आने वाली है 120 वॉट हाइपर चार्जिंग सपोर्ट के साथ और साथ ही 50 watt wireless charging and 10 watt reverse wireless charging support भी देखने को मिल जाएगा। इस फोन में प्राइवेसी एंड सिक्योरिटी पर्पज़ के लिए in display fingerprint sensor provide किया गया है, जो कि काफ़ी क्विक एंड रिलायबल होगा। इसका यूज़ करके फ़ोन की डेटा को फुल्ली सिक्योर कर पाएंगे। फिजिकल इंप्रूवमेंट्स की अगर बात करें तो इस फोन में 3.5 mm audio jack and Dolby Atmos का सपोर्ट देखने को मिल सकता है। नेटवर्क की बात करें तो Xiaomi का ये स्मार्टफोन एक 5G smartphone होगा, जिसमें वाईफाई 6, ब्लूटूथ 5.2 जैसे अदर कई सारी कनेक्टिविटी भी देखने को मिल सकती है। Xiaomi का ये smartphone I P sixty eight certified smartphone होगा, मीन्स कि ये phone waterproof and dust proof smartphone होगा। साथ ही इस फोन की प्राइस अप्रॉक्स अस्सी हज़ार काउंट तक हो सकती है। ये video यहीं पर एंड होती है। video अच्छी लगी हो तो video को लाइक करें, ऐसे लेटेस्ट अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और प्रेस करें बेल आइकन को। हम मिलते हैं नेक्स्ट video में। Thank you.